फ्रेंड्स तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे बीपीएससी के बारे में। तो देखिए बीपीएससी के द्वारा कक्षा छः से आठ और नौवीं दसवीं का जो Provisional Answer Key है, वो जारी कर दिया गया था, ठीक है? Second Provisional Answer Key की मैं बात कर रही हूँ तो उसी प्रकार से यहाँ आप देख सकते हैं कि कक्षा एक से पाँच और ग्यारह बारह के तीस विषय, यानी कि कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं के तीस विषयों में प्राप्त आपत्तियों की समीक्षा उपरांत, यानी कि जो आपको समय दिया गया था जिसमें आपको PRT का प्लस कक्षा ग्यारह बारह का जो है आपने सभी ने आपत्ति भेजी थी, जिसके लिए समय जो है दिया गया था। और इसके बाद जो द्वितीय औपबंधिक उत्तर, यानी कि सेकंड Provisional Answer Key जो है जारी कर दी गई है। अब आप जो है अपने उत्तर को सेकंड Provisional Answer Key से मैच कर सकते हैं कि कितना क्या अंतर है, क्या सही है और क्या गलत है। अगर आप सभी को ये आंसर की में भी क्वेश्चंस गलत लगते हैं तो आप इसके लिए भी आपत्ति कर सकते हैं, जिसके लिए समय की बात की जाए तो 21 दिसंबर से लेके 22 दिसंबर तक की अवधि दी गई है, जिस पर आप प्रमाणिक स्रोत जो प्रमाण हो कि गलत उत्तर है तो इसके संबंध में आप वहाँ पे जाके अपलोड कर सकते हैं, अपनी आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। अगर सेकंड Provisional Answer Key में भी आपको किसी क्वेश्चन पे डाउट हो कि इसका उत्तर ये गलत दे रखा है तो आप आपत्ति कर सकते हैं और इसके लिए आपको पाँच सौ रुपये का जो है शुल्क देना पड़ेगा। तो आप देख लीजिए, सेकंड Provisional Answer Key जो है जारी कर दी गई है PRT के लिए और कक्षा ग्यारह बारह के लिए, PGT के लिए। अपने अपने सब्जेक्ट से क्वेश्चंस को मैच करिए कि कितना सही है और कितना गलत है। तो कमेंट ज़रूर करिएगा कि इसके बाद आपके मार्क्स कितने बन रहे हैं और कितने क्वेश्चंस जो है गलत हैं, ठीक है? ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो के थ्रू मैं आप सभी से इस चीज़ पे बात ही करते रहूँगी। और देखिए क्या डिफरेंस आ गया है आपके कट ऑफ में, सेकंड Provisional Answer Key के बाद आपके कट ऑफ में क्या अंतर रहा है, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं फिर से एक बार कट ऑफ के ऊपर जानकारी आप सभी को दे दूं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।